वेलो वेल हाई गाइज वेलकम बैक टो माई चैनल साइन्स लेंग अगेडमी आज हम आपसे बात करेंगे नुकलोसाइड और नुकलोटाइड के बीच में डिफेंस के बारे में अपको कंफ्यूजन होते है कि वोट डू मीन बाइ नुकलोसाइड और अगी बहुत चोटा सा प्लस नाइटोजनस बेस, ठीक है, अगर शुगर के साथ आपका नाइटोजनस बेस मिला हुआ हो तो वो क्या बनाएगा आपका नुकलो साइड बनाएगा, ओके, जैसे कि आप यहां पर देखो, यह आपकी क्या है, शुगर है, ठीक है, साइटोसीन होगा DNA केस में और आपके RNA केस में क्या होगा थाइमीन की जह रहें हो इसOn Porsche आपको यहां पर दिख़ Blair की साथ ऑपका क्या है आपका बेश सटैश है कि शूगर के साथ आपका नाइटोज्यनिस बेस अचत्ता थे तो उर्हां दोनों जो आपके xter we felt sugar ब्रैको से अते होते हैं public जिसमें आपको दिख रहा होगा, nine carbon nitrogenis sugar and hydrogen of glucose जो ब्रैंड़ती, ग्लाइको से हमें । तो एपा ब्रlightsивать के 캡़ 1 गार 치़्त में आपके आपकी civilly डेन ब्रॉटल और लिखा होगा तो वह free होती है वहाँ पर round मालने के लिए ठीक है उसके around वह freely move कर सकती है इस rotation में भी दो आपके possible confirmations मिलती हैं जो कि आपके हम सीन और anti-form निइस पूर्म आपको देख रही होगी और anti-form निख रहा होगा ठीक है तो ये प्यूरिंस में दोनों देख दूसरे के एक्स्चेंज हो जाते हैं लेकिन पारेमिडीन में वाले में क्या होता है सिर्फ आपकी एंटी फॉर्म बनती है उसमें क्यों नहीं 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 बनती है steric hindrance होता है आपका oxygen and carbon 5 in sin form ठीक है sin form में क्या होगा आपके carbon 5 है और आपका oxygen नों की बीच में क्या होगा steric hindrance हो जाएगा जिसके विज़े से आपके sin form stable नहीं होती है आप pyrimidine के अंदर आपके anti form stable होती है और आपके purines के अगर बात करेंगे तो sin and anti दोनों फॉर्मा पर आपके बन जाती है अगर आपको purines and pyrimidines भी नहीं पता है तो आप मुझे बता दीजिए मैं उसके ओपर भी आपको एक lesson आपको provide कर दूँगे ठीक है बहुत simple है nitrogenous basis के ओपर मैं एक lesson आपको बना भी दूँगी nitrogenous basis उसमें आपको बता दूँगी ATGC के बारे में बता दूँगी क्या होती है ATGC क्या होते है purines क्या होते है pyrimidines अब आपका nucleoside clear होगे nucleoside की बहुत simple सी refination क्या है कि आपको जब sugar nitrogenous basis मिलते हैं तो उसको हम क्या बोलते है nucleoside बोलते है अब आते है nucleoside की ओपर nucleoside क्या होता है जब आपका nucleoside यानि कि आपका जो यह diagram है जो आपको दिख रहा है sugar plus base इसके साथ अगर आपका phosphate भी जूड़ जाए तो वो क्या बनाएगा nucleoside बनाएगा nucleoside क्या हुआ nucleoside plus phosphate इक्वल to nucleoside nucleoside अब जो nucleoside है nucleoside की बिना अधूरा है nucleoside से सिर्फ आपका DNA और RNA नहीं बनेगा आपको phosphate भी जोड़ना पड़ेगा nucleoside से जाएगा DNA और RNA फोर्म होगा तो में लिए इनको फंक्शन क्या होते है nucleoside के nucleoside क्या होते है formation of energy currency like ATP and GTP ATP and GTP formation के अंदर इनको use क्या जाता है as an energy currency को use क्या जाता है यह precursors होते हैं आपके several important coenzyme के जो कौन कौन से हैं आपके NAD, NADP, FAD and coenzyme A इन सब important coenzyme के क्या होते हैं precursors होते हैं serving as a precursor for secondary messenger like cyclic AMP and cyclic GMP cyclic AMP और cyclic GMP है उसके लिए secondary messenger की तरह काम करते हैं अब आते हैं आपके nucleotide की एक आपके structure में हापे दिखाती हूँ देखो यह आपका क्या है adenosine ठीक है इसके अंतर आपको दिख रहा होगा कि आपके sugar है ठीक है sugar के साथ आपका क्या अटेच है आपका nitrogenous base अटेच है उसके साथ साथ आपको phosphate भी दिख रहा होगा ठीक है तो यह पूरा क्या आपका structure है वो क्या है adenosine triphosphate यानि की ATP के structure है ठीक है तो आप देख रहे होंगे यह पूरी जो structure यहाँ पर दिखाई गई है यह वाली जो structure है आपकी यह तीनों चीज़े बोलेंगे ठीक है ओके आगे समझ में इसमें ATP के बारे में बताएगे देखो ATP क्या होता है लिंग होता है आपके catabolic और anabolic reactions की बीच में इसमें as an energy currency की तरह वो काम करता है as an donor of high energy phosphate को donate करने के लिए काम आता है ठीक है और जो में लिए आपकी ATP की active forms होती है वो mg plus 2 और mn plus 2 की साथ complex बनाती है बहुत simple है आपको आपके course में जहां तक आता है वो nucleotide और nucleoside की बीच में difference आता है ठीक है तो nucleotide और nucleoside का आपको पता ही चल गया होगा nucleoside क्या है आपका nucleoside क्या है आपका sugar plus nitrogenous base उसका हम nucleoside बोलेंगे और nucleoside plus phosphate उसका हम क्या बोलेंगे nucleotide clear है coid out तो यह था आपका nucleoside है nucleotide कोई confuse होने की ज़रत नहीं है बहुत simple है अगर फिर भी नहीं समझ मारा हो तो आप मुझसे comment करके पूछ सकते हैं और मुझे topic में बता सकते हैं कि आप किस topic पे new lessons चाते हैं okay so मिलते हैं next class के अंदर अगर आपको lessons पसंद आ रहे हैं तो like करना and also subscribe my channel science learning academy thank you to all